हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों, आज हम लोग समझते हैं वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के बारे में। वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम होता क्या है, ध्यान समझिएगा। जिस समय मैक्सवेल ने, ठीक है, जिस समय मैक्सवेल ने वैद्युत चुंबकीय तरंगों संबंधी अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था, तो दृश्य प्रकाश तरंगे ही एकमात्र सुपरिचित वैद्युत चुंबकीय तरंगें थी। जिस समय मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय तरंग से संबंधित अपना सिद्धांत दिया था, उस समय दृश्य प्रकाश तरंग ही एकमात्र सुपरिचित वैद्युत चुंबकीय तरंगें थीं। ठीक है, केवल सुपरिचित वैद्युत चुंबकीय तरंग क्या थी? दृश्य प्रकाश थी। जिस समय मैक्सवेल ने अपना वैद्युत चुंबकीय तरंग संबंधी सिद्धांत दिया था। पराबैंगनी एवं अवरक्त तरंगों का अस्तित्व अभी मुश्किल से ही साबित हो पाया था। पराबैंगनी और अवरक्त तरंगों का अस्तित्व जो है अभी मुश्किल से ही साबित हो पाया था। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक यक्स किरणें और गामा किरणों की खोज ली गई थी। ठीक है, तो जिस समय मैक्सवेल ने वैद्युत चुंबकीय तरंग संबंधी अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था, उस समय केवल दृश्य प्रकाश तरंगे ही एकमात्र सुपरिचित वैद्युत चुंबकीय तरंगे थी। पराबैंगनी एवं अवरक्त तरंगों का अस्तित्व अभी मुश्किल से साबित हो पाया था। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक यक्स किरणें एवं गामा किरणों की खोज कर ली गई थी। अब हम जानते हैं कि दृश्य प्रकाश तरंगें, यक्स किरणें, गामा किरणें, रेडियो तरंगें, सूक्ष्म तरंगें, माइक्रोवेव, पराबैंगनी और अवरक्त तरंगें, ये सभी विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। ठीक है, ये सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं। तरंगों का आवृत्ति के क्रम में वर्गीकरण, तरंगों का आवृत्ति के क्रम में वर्गीकरण वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहलाता है। तरंगों का आवृत्ति के क्रम में वर्गीकरण, तरंगों का फ्रीक्वेंसी के आधार पर क्लासिफिकेशन वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहलाता है। इस प्रकार की तरंग और उसके निकटवर्ती दूसरे प्रकार की तरंग के बीच कोई स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं है। ठीक है, एक प्रकार की तरंग और उसके निकटवर्ती दूसरे प्रकार की तरंग के बीच कोई, कोई स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं है। वर्गीकरण जो है मोटे तौर पर इस बात पर आधारित है कि तरंग किस प्रकार उत्पन्न अथवा संसूचित की जाती है। वर्गीकरण जो है वह इस बात पर आधारित है कि तरंगे जो हैं किस प्रकार उत्पन्न अथवा संसूचित की जाती हैं। एक प्रकार की तरंग और उसके निकटवर्ती दूसरे प्रकार के तरंग के बीच कोई स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं है, कोई डिवीजन लाइन नहीं है। वर्गीकरण जो है वह इस बात पर आधारित है कि तरंग किस प्रकार उत्पन्न अथवा संसूचित की जाती है। अब हम वैद्युत चुंबकीय तरंगों के इन विभिन्न प्रकारों का उनकी घटती हुई तरंग दैर्ध्यों के क्रम में वर्णन करेंगे। देखें ध्यान से, यह वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम जिसके विभिन्न भागों के सामान्य नाम दर्शाए गए हैं और विभिन्न भागों के बीच कोई स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं है। यहाँ उनकी आवृत्ति दिया गया है हर्ट्ज में, तरंग दैर्ध्य दिया गया है मीटर में, ठीक है। देखें ध्यान से, यह सबसे अधिक जो आवृत्ति है दस पे तेईस से लेकर दस पे उन्नीस, ठीक है, यह जो है गामा किरणों, गामा किरणें कही जाती हैं। दस पे बीस से अधिक और दस पे सोलह तक की जो है आवृत्ति की वह एक्स किरणें कही जाती हैं। दस पे सत्रह से लेकर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे उसके नीचे तक की जो फ्रीक्वेंसी की है वो पराबैंगनी है। इस बीच में एक छोटा सा एरिया आ रहा है जो दस पे चौदह और दस पे पंद्रह के बीच में है, जिसे दृश्य प्रकाश कहा जाता है। और इसमें अलग-अलग फ्रीक्वेंसी आती हैं, जैसे कि 400 नैनोमीटर से लेकर 700 नैनोमीटर तक, और वो अलग-अलग कलर होती हैं, ठीक है। जैसे 400 नैनोमीटर से लेकर 450 नैनोमीटर तक का जो है तरंग दैर्ध्य वह है बैगनी का, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं कि 450 से 500 के बीच में नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल, ये अलग-अलग तरंग दैर्ध्य जो है प्रदर्शित की गई हैं, जो दृश्य प्रकाश के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। सबसे जो है कम आप देख रहे हैं दीर्घ रेडियो तरंगे हैं, जो 10 पे पावर 1 से लेकर 10 पे पावर 6 तक है। 10 पे पावर 1 से लेकर 10 पे पावर 6 हर्ट्ज जो है वह दीर्घ रेडियो तरंगे हैं, जिनकी तरंग दैर्ध्य जो है 10 पे पावर 7 से 10 पे पावर 3 के बीच में आप देख रहे हैं आ रही हैं।
ठीक है, तो यह जो है तरंग दैर्घ्य मीटर में दिया गया है, आवृत्ति हर्ट्ज में दिया गया है और अलग-अलग किरणें जो हैं उनका नाम के रूप में दर्शाया गया है। गामा किरणें, यक्स किरणें, पराबैंगनी, दृश्य प्रकाश, अवरक्त, लघु माइक्रो तरंगें, लघु रेडियो तरंगें, टेलीविजन तथा एफएम रेडियो, एएम रेडियो, दीर्घ रेडियो तरंगें, यह सब तरंगों को एक वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के रूप में दर्शाया गया है। ठीक है, हम जो है इन विभिन्न प्रकार के वैद्युत चुंबकीय तरंगों का अवरोही तरंग दैर्घ्य के क्रम में संक्षेप में वर्णन किया जाएगा। तो सबसे पहले आप रेडियो तरंगों से स्टार्ट करेंगे और सब तरंगों के बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी प्राप्त करेंगे। Thank you.